इस कहानी की शुरुआत में मॉक नाम के एक आदमी को दिखाया जाता है, जो अपने ऑफिस की बिल्डिंग में खाना खाने के लिए ढूंढ रहा होता है। दरअसल पिछले तीन महीनों से ये अपने ऑफिस में है। ये वो वक्त है जब पूरी दुनिया ने अपने आप को घरों के अंदर, ऑफिस के अंदर लॉक्ड कर लिया है, क्योंकि जो भी बाहर जाता है उसकी मृत्यु हो जाती है। मॉक भी अपने ऑफिस में पिछले तीन महीनों से है और उसके साथ जो वर्कर्स होते हैं वो नीचे बेसमेंट में सुरंग खोद रहे होते हैं, ताकि शहर के अंदर जो नालों का जाल बिछा हुआ है ये वहाँ तक पहुँच सके और ये जल्द ही सुरंग बना लेते हैं। यहाँ पर मार्क का बॉस भी होता है जिसके पास जीपीएस है और मार्क को जीपीएस की जरूरत है। मार्क अपने बॉस से जीपीएस के बारे में पूछता है। वो कहता है कि मैं तुमसे बाद में बात करूंगा और यहाँ से कहानी फ्लैशबैक में जाती है, जहाँ पर मार्क के बॉस को दिखाया जाता है जो कि बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट होता है। वो हमेशा काम टाइम पर चाहता है और जो भी काम टाइम पर नहीं करता वो उसे नौकरी से निकाल देता है। मॉक को भी उसने एक प्रोजेक्ट दिया था जिसके लिए उसने मॉक को एक डेडलाइन देता है और कहता है कि इतने वक्त में तुम्हें अपना काम पूरा करना होगा, नहीं तो मैं तुम्हें नौकरी से निकाल दूंगा। मॉक इस बात से परेशान हो जाता है। वो दिन रात अपने प्रोजेक्ट में लगा रहता है और तभी उसकी गर्लफ्रेंड यानी जूलिया का कॉल आता है। जूलिया उसे घर पर डिनर करने के लिए बुलाती है। मॉक जब अपने घर डिनर करने के लिए जाता है तो देखता है कि उसके नेबर ने घर का दरवाजा खोल रखा है। उसे ये बात बिल्कुल भी समझ नहीं आती और अब वो अपनी गर्लफ्रेंड जूलिया से मिलता है। जूलिया दरअसल माँ बनना चाहती है, लेकिन माँ इस बात के लिए राजी नहीं होता। वो जूलिया को मना कर देता है। अगली सुबह जब मार्क अपनी ऑफिस में जाता है तो वहाँ पर सभी एक ही न्यूज देख रहे होते हैं, जिसमें बताया जाता है कि पिछले छह महीनों से एक लड़का अपने घर पर ही था। वो छह महीनों से बाहर नहीं निकला था क्योंकि उसे घर से बाहर निकलने में डर लगता है। लेकिन जब उसके साथ जबरदस्ती की गई तो उसने अपने आप को ही मार डाला। ये देखकर यहाँ पर खड़ा एक आदमी जो कि मार्क का कॉलिग है वो यहाँ से चला जाता है। तभी यहाँ पर एक वर्कर बताता है कि जो अभी अभी यहाँ से गया है वो पिछले एक महीनों से ना नहाया है, ना ही उसने कपड़े बदले हैं। ये सुनकर सबको हैरानी होती है। मार्क जब अब रात को घर पहुंचता है तो देखता है कि उसके नेबर का दरवाजा खुला हुआ है, जहाँ से बहुत बदबू आ रही होती है। मार्क उस घर के अंदर जाता है, तभी उसका नेबर उस पर हमला कर देता है। वो उससे पूछता है कि तुम मेरे घर के अंदर क्यों आए? मार्क कहता है कि यहाँ से बदबू आ रही थी। वो बताता है कि मैं पिछले एक महीनों से घर के बाहर नहीं निकला हूँ। दरअसल उसे घर से बाहर निकलने में डर लगता है। मार्क को ये बात बिल्कुल भी समझ नहीं आती, इसलिए वो यहाँ से चला जाता है। अगली सुबह जब वो अपनी ऑफिस पहुंचता है तो उसे पता चलता है कि उसका कॉलीग जिसने एक महीनों से कपड़े नहीं बदले और ना ही उसने नहाया है, दरअसल वो पिछले एक महीने से ऑफिस में ही है। वो ऑफिस के बाहर नहीं जाना चाहता, लेकिन जब सिक्योरिटी जबरदस्ती उसे ऑफिस के बाहर निकालती है और जैसे उसे बाहर लाया जाता है, उसकी तबीयत खराब होना शुरू हो जाती है। मार्क कहता है कि उसे अंदर ले जाओ। हालांकि उसे अंदर ले जाते हैं, लेकिन उसकी जान नहीं बच पाती, उसकी मृत्यु हो जाती है। ये बात किसी को भी समझ में नहीं आती। और अब मार्क उसका लॉकर चेक करता है, जहां पर वो देखता है कि उस आदमी ने अपने सरवाइव के लिए अपने लॉकर में बहुत सारा सामान इकट्ठा कर रखा है। यहाँ पर मार्क को शक होना शुरू हो जाता है कि कोई ना कोई गड़बड़ जरूर है। मार्क अपने घर जाता है और अपनी गर्लफ्रेंड के साथ बैठकर न्यूज देखने लगता है, जिसमें बताया जाता है कि दुनिया के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो घरों से बाहर नहीं निकलना चाहते, क्योंकि उन्हें घर से बाहर निकलने में डर लगता है। लेकिन साथ ये भी कहा जाता है कि जो लोग अपना काम कर रहे हैं वो अपना काम वैसे ही करते रहें, डरने की कोई जरूरत नहीं है। अगली सुबह मार्क जब अपने ऑफिस के लिए निकलता है तो देखता है कि सड़कें पूरी तरह से सुनसान हैं। जब वो मेट्रो में जाता है तो वहां पर भी सिर्फ एक ही आदमी खड़ा होता है, उसने भी मास्क पहना होता है। मार्क अपने ऑफिस पहुंचकर जूलिया को कॉल करता है, लेकिन वो कॉल जूलिया की दोस्त उठाती है, जो कहती है कि जूलिया तुमसे बात नहीं करना चाहती, और तभी मार्क का कॉल डिस्कनेक्ट हो जाता है। दरअसल अब इंटरनेट की सारी सुविधाएं बंद हो जाती हैं और मार्क अपनी गर्लफ्रेंड जूलिया से मिलना चाहता है, इसलिए वो अपने ऑफिस के बाहर निकलता है। लेकिन जैसे ही वो एक कदम बाहर रखता है तो उसकी तबीयत खराब होने लगती है। उसे लगता है कि अब वो यहाँ से सरवाइव नहीं कर सकता, इसलिए वो ऑफिस के अंदर वापस चला जाता है। दरअसल पूरी की पूरी दुनिया अपने ऑफिस में, अपने घरों के अंदर कैद हो चुकी है। जो भी घर के बाहर निकलता है उसकी मौत हो जाती है। यहाँ से कहानी वापस प्रेजेंट में आती है, जहाँ पर हमें मार्क को दिखाया जाता है, जो अपने बॉस के पास जाता है, जिसके पास जीपीएस है। वो अपने बॉस से कहता है मैं अपने घर जाना चाहता हूँ क्योंकि वहाँ पर मेरी गर्लफ्रेंड है। पिछले तीन महीनों से हम एक दूसरे से दूर हैं, मुझे जीपीएस की जरूरत है, मुझे जीपीएस के थ्रू अपने घर पहुंचना है, इसके बदले मैं तुम्हें खाने की सप्लाई लाकर दूंगा। और अब उसका बॉस उसकी मदद करने के लिए मान जाता है। ये जीपीएस के थ्रू अब लगातार आगे बढ़ना शुरू कर देते हैं और तभी इन्हें एक गोली चलने की आवाज सुनाई देती है, जिससे भागना शुरू कर देते हैं और ये एक जगह पर पहुंच जाते हैं जहां पर बहुत सारे लोग होते हैं। तभी यहाँ पर एक लड़का आता है जो मॉक के बॉस का बैग लेकर भाग जाता है, जिसके अंदर जीपीएस है। ये दोनों उसका पीछा करते हैं। वो ऊपर चला जाता है जहां पर उसके और भी साथी होते हैं जिनके पास गन होती है। वो इन दोनों को घुटने के बल बैठने के लिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर मॉक के पास बैग भी होता है। और जब वो मॉक का बैग लेने के लिए आगे बढ़ते हैं तभी यहाँ पर लाइट चली जाती है और इस बात का फायदा उठाकर मॉक और उसका बॉस इन पर हमला कर देते हैं। मॉक का बॉस उस आदमी से जिसके पास गन होती है उसकी गन छीन लेता है। साथ ही जीपीएस भी मॉक को मिल चुका है और ये दोनों के दोनों गन और जीपीएस लेकर यहाँ से निकल जाते हैं। हालांकि जीपीएस की स्क्रीन क्रैक हो चुकी है, लेकिन अब भी वो काम कर रहा होता है। इसके बाद एक बार फिर से उस टनल से होते हुए मार्क के घर की तरफ बढ़ना शुरू कर देते हैं। मार्क अपने बॉस से पूछता है कि आपको जीपीएस क्यों चाहिए था, आप कहाँ जाना चाहते थे, लेकिन वो उसकी बात का जवाब नहीं देता और आगे बढ़ते बढ़ते ये उस एरिया तक पहुंच जाते हैं जहाँ पर मार्क का घर है। लेकिन घर के ऊपर जाने के लिए कोई भी रास्ता नहीं होता, इसलिए टनल यानी नाले के ऊपर ये एक सिलेंडर लगाते हैं जिस पर ये गोली से शूट करते हैं और अब यहाँ पर एक छेद हो जाता है जिससे ये उस बिल्डिंग पर पहुंच जाते हैं जहाँ पर मार्क का अपार्टमेंट है। ये देखते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे सर्वाइवर्स हैं जो कि यहाँ पर छुप कर रह रहे हैं। मॉक अपने बास के साथ ऊपर जाता है जहाँ पर वो नेवर को देखता है जो कि अब भी अकेला छुपा होता है। और जब मार्क अपने दरवाजे को देखता है तो उसका लॉक टूटा हुआ होता है। वो समझ जाता है कि अंदर कोई ना कोई है। तभी उसे दरवाजे के होल से एक आंख दिखती है, जिसके बाद वो दरवाजे को धकेलना शुरू कर देता है। अंदर से भी कोई दरवाजा धकेल रहा होता है, लेकिन मॉक किसी तरह से उसे खोल लेता है और अंदर घुस जाता है। इनके पास जो गन होती है उससे वो उस आदमी को डराते हैं। तभी उस आदमी की फैमिली भी यहाँ पर आ जाती है। दरअसल ये आदमी जिसे मार्क की लैंग्वेज नहीं आती, उसके साथ उसकी बेटी और उसकी पत्नी भी होती है, लेकिन इसकी बेटी को मॉक की लैंग्वेज आती है और वो मार्क को बताती है कि हमारे पास रहने के लिए, छुपने के लिए कोई भी जगह नहीं थी, हमें ये घर खाली मिला, इसलिए हम इस घर में रहने लगे। हम पिछले कई महीनों से यहाँ पर हैं। मार्क इन्हें जूलिया की फोटो दिखाता है और बताता है कि मेरी गर्लफ्रेंड इसी घर में थी, हम दोनों यहीं पर रहा करते थे, वो कहाँ है? लेकिन वो परिवार कहता है कि जब हम यहाँ पर आए तो इस घर में कोई भी नहीं था। और इसके बाद वो इस घर की तलाशी लेते हैं। दरअसल ये खाने का भी सामान ढूंढ रहे होते हैं, लेकिन यहाँ पर खाने का कुछ भी सामान नहीं होता। मॉक के बास को यहाँ पर कुछ पॉपकॉर्न की सीट्स मिलती हैं। मॉक जूलिया के कमरे में जाता है जहाँ पर उसे शेख डॉक्टर की रिपोर्ट मिलती है। दरअसल ये जूलिया की अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट होती है जिसमें मॉक को पता चलता है कि जूलिया प्रेग्नेंट है, जिस बारे में उसे नहीं पता होता। और अब वो जल्द से जल्द जूलिया से मिलना चाहता है। ये एक बार फिर से घर से निकलकर वापस टनल में जमीन के अंदर पहुंच जाते हैं और अब वो उस मॉल की तरफ जाना चाहते हैं जहां पर जूलिया की शॉप थी, लेकिन मॉक का बॉस उस तरफ नहीं जाना चाहता। मॉक का बॉस कहता है कि मेरा वादा था तुम्हें जूलिया के घर तक पहुंचाना और मैंने अपना वादा पूरा किया। अब हम दोनों के रास्ते अलग हैं, पर मॉक चाहता है कि वो जीपीएस की मदद से मॉल तक पहुंच जाएं, इसलिए मॉक और उसके बॉस के बीच हाथापाई होने लगती है और इस हाथापाई में मॉक की टॉर्च भी टूट जाती है। मॉक अपने बॉस से कहता है कि मैं जूलिया और अपने होने वाले बच्चे तक किसी भी कीमत पर पहुंचना चाहता हूं, इससे ज्यादा जरूरी मेरे लिए और कुछ भी नहीं है। उसका बॉस कहता है कि मेरे पिता भी मेरे लिए बहुत जरूरी हैं, जिन्हें आखिरी वक्त मैंने हॉस्पिटल में छोड़ा था क्योंकि उनकी तबीयत बहुत खराब थी और मैं उस हॉस्पिटल तक पहुंचना चाहता हूं क्योंकि इस दुनिया में मेरे पिता के अलावा और कोई भी नहीं है। मैं उन तक पहुंचना चाहता हूं। उसके बाद मैं तुम्हें ये जीपीएस दूंगा, तुम भी मेरे साथ चल सकते हो। मार्क उसकी शर्त मान जाता है। अब ये दोनों के दोनों उस हॉस्पिटल की तरफ जाने लगते हैं। तभी इन्हें टनल के ऊपर एक होल दिखता है जिससे एक बिल्डिंग पर पहुंचते हैं। यहाँ पर ये आग जलाते हैं और तभी इन्हें एहसास होता है कि इनके पीछे से कोई आ रहा है। ये उसका सामना करने के लिए लोहे की राड्स उठा लेते हैं और अगले ही पल इनके सामने एक बहुत बड़ा भालू होता है। दरअसल ये जू का भालू है जो यहाँ पर फंस चुका है। वो इनके ऊपर हमला करता है और वो मार्क के बॉस को मारने ही वाला होता है, लेकिन तभी मार्क अपने भाले से उसे मार देता है, जिसके बाद ये उसे पका कर खाते हैं। आज कई महीनों के बाद इन दोनों ने भर पेट खाना खाया है। मॉक का बॉस कहता है कि तुम चाहते तो भालू को मुझे मारने देते, जिसके बाद तुम्हें जीपीएस मिल जाता, लेकिन तुमने मेरी जान बचाई, इसके लिए शुक्रिया। कुछ देर के बाद उसी जगह पर आराम करने के बाद ये मेट्रो टर्नल से हॉस्पिटल की तरफ बढ़ चलते हैं। तभी ये देखते हैं कि सामने से कुछ लोग आ रहे हैं, जिनमें से एक आदमी जख्मी होता है। मॉक का बॉस कहता है कि यहाँ पर एक हॉस्पिटल है, तुम्हें इस आदमी को वहाँ ले जाना चाहिए। तभी ये मॉक को बताते हैं कि यहाँ पर जो हॉस्पिटल है उस हॉस्पिटल में आग लग चुकी है, इसलिए वहाँ जाना नामुमकिन है। ये बात सुनकर मॉक का बॉस परेशान हो जाता है, क्योंकि उसके पिता उसी हॉस्पिटल में होते हैं। वो मेट्रो के दरवाजे से ऊपर जाता है और जब वो बिल्डिंग की ओर पहुंचता है तो सच में हॉस्पिटल में आग लगी होती है। वो हॉस्पिटल बुरी तरह से जल रहा होता है। मॉक का बॉस ये देखकर पूरी तरह से टूट जाता है। वो अपने घुटनों के बल बैठ जाता है और अगले ही पल वो यहाँ का शीशा तोड़कर नीचे कूदने की तैयारी करता है। दरअसल वो अपनी जान देना चाहता है, क्योंकि उसके पिता के अलावा इस दुनिया में उसका कोई भी नहीं है। लेकिन मार्क उसे पकड़ लेता है। वो कहता है कि मुझे तुम्हारी जरूरत है। मॉक का बॉस कहता है कि अब मैं तुम्हारे साथ आगे नहीं जा सकता, मेरी जिंदगी में अब कोई भी मकसद नहीं बचा, लेकिन तुम्हारे पास है। तुम्हें जूलिया और अपने होने वाले बच्चे को ढूंढना होगा। मॉक के बॉस के पास जो सीट्स होते हैं जो उसने जमा किए थे वो मॉक को दे देता है और कहता है कि तुम अपना सफर जारी रखो। और इसके बाद मॉक यहाँ से निकल जाता है और जल्द ही वो उस मॉल तक पहुंच जाता है जहां पर जूलिया अपने दोस्त के साथ काम किया करती थी। वो शोरूम के अंदर जाता है जहां पर कोई भी नहीं होता। मार्क यहाँ पर तलाशी लेना शुरू कर देता है ताकि उसे जूलिया या उसकी दोस्त के बारे में कोई पता चले। और जब वो मिरर की मिट्टी हटाता है तो वहां पर जूलिया के दोस्त ने अपनी मॉम के लिए मैसेज लिखा होता है कि मैं और जूलिया दोनों के दोनों सुपरमार्केट में छुपे हुए हैं। और अब मार्क इसके बाद सुपरमार्केट की तरफ बढ़ चलता है। दरअसल यहाँ पर मार्क का कुछ लोग पीछा भी कर रहे होते हैं, लेकिन मार्क को इस बारे में कुछ भी पता नहीं होता और जल्द ही वो सुपरमार्केट पहुंच जाता है जहां पर लोगों ने रास्ते को पूरी तरह से बंद किया होता है ताकि अंदर आकर कोई खाना ना ले सके। मार्क को बाहर ही रोक दिया जाता है। दरअसल इन सब के पास गन है और तभी मार्क जूलिया की फोटो दिखाता है और कहता है कि मैं यहाँ जूलिया की तलाश करने के लिए आया हूँ, मैं सिर्फ उसे यहाँ से ले जाना चाहता हूँ। अब वो आदमी उस फोटो को लेकर जूलिया को देखने के लिए अंदर चला जाता है और तभी वो लोग जो मार्क का पीछा कर रहे थे वो सब के सब उस सुपरमार्केट पर हमला कर देते हैं, क्योंकि वो सब के सब भूखे थे। मौके का फायदा उठाकर मार्क भी सुपरमार्केट के अंदर चला जाता है। अब सुपरमार्केट में आग लग जाती है, चारों तरफ अफरा तफरी मच जाती है। मार्क किसी तरह से जूलिया की दोस्त तक पहुंच जाता है, पर उसकी दोस्त बताती है कि मैं पिछले कई महीनों से जूलिया से नहीं मिली। अगली बार जब मैं उससे मिली थी तो वो डॉक्टर के पास गई थी। मार्क को इस बात से बहुत दुख होता है, लेकिन अब वो किसी भी तरह से जूलिया की फ्रेंड के साथ बाहर निकलना चाहता है। लेकिन तभी इन दोनों के बीच में ऊपर से जलती हुई एक आग की बहुत बड़ी लकड़ी गिर जाती है। मार्क जूलिया की दोस्त से कहता है तुम्हें इस तरफ आना होगा, लेकिन इससे पहले कि वो ऐसा करती उसके ऊपर सीलिंग गिर जाती है, जिससे उसकी मृत्यु हो जाती है। मार्क के ऊपर भी एक लड़का अटैक कर देता है, पर इससे पहले कि वो मार्क को मारता, मार्क का बॉस यहाँ पर आ जाता है और मार्क की जान बचा लेता है। लेकिन वो लड़का मार्क के बॉस को चाकू से जख्मी कर देता है, पर जल्द ही मार्क का बॉस उसे काबू में कर लेता है। वो उसे मारने ही वाला होता है, लेकिन वो देखता है कि ये एक बच्चा है, इसलिए वो उसे छोड़ देता है। वो कहता है कि तुम यहाँ से चले जाओ। वो लड़का यहाँ से भाग जाता है। अब मार्क और उसका बॉस एक बार फिर से जमीन में जो पानी के नाले के टर्नल होता है वहाँ पर पहुँच जाते हैं और जब ये आगे बढ़ते हैं तो इन्हें यहाँ पर एक होल दिखता है। ये उससे ऊपर चले जाते हैं। ये दोनों के दोनों एक मूवी थिएटर में पहुँच जाते हैं। इसके बाद मॉक अपने बॉस जो कि जख्मी है उसे वहीं पर बैठाकर खुद ऊपर आ जाता है और देखता है कि जिस डॉक्टर के पास जूलिया गई थी वो बिल्डिंग उसके सामने है। वो बिल्डिंग के सामने जूलिया को देखने की कोशिश करता है और जल्दी वहाँ पर उसे एक लड़की की आकृति दिखती है। वो उसे पहचान जाता है। दरअसल वो जूलिया ही होती है। मार्क जूलिया को जोर जोर से आवाज लगाना शुरू कर देता है और जूलिया पीछे मुड़कर देखती है। जूलिया भी मार्क को देखकर बहुत खुश है। अब मार्क नीचे अपने बॉस के पास जाता है। उसके बॉस का बहुत खून बह चुका होता है, इसलिए वो अपनी जिंदगी की आखिरी साँसें ले रहा होता है। वो मॉक से कहता है, मुझसे वादा करो कि तुम रोड को क्रॉस करके जूलिया के पास जाओगे। मार्क कहता है कि मैं वादा करता हूँ। मार्क दरअसल टर्नल के रास्ते नहीं जा सकता क्योंकि टर्नल आगे से ब्लॉक होता है और उसके बॉस की मृत्यु के बाद मॉक अपने कदम बाहर रखता है, जिससे उसकी तबीयत खराब होना शुरू हो जाती है। पर वो अपने लड़खड़ाते हुए कदमों से आगे बढ़ते चला जाता है और अगले ही पल उसकी आँखें बंद हो जाती हैं। पर जब उसकी आँखें खुलती हैं तो उसके सामने जूलिया होती है। दरअसल उसने रोड क्रॉस कर लिया था और अब मार्क और जूलिया एक दूसरे के साथ है। कुछ ही महीनों बाद इनका बेटा भी जन्म लेता है। साथ ही इन दोनों ने अपनी पूरी दुनिया भी इस बिल्डिंग के अंदर बना ली होती है। उसके बॉस ने जो सीड्स दिए थे उन सीड्स से इन दोनों ने यहाँ पर पेड़ उगा लिए होते हैं जिस पर फल और सब्जियाँ हैं। अब इनका बेटा धीरे धीरे बड़ा होता है, वो चलना शुरू कर देता है और एक दिन वो चलते चलते खुद ही बिल्डिंग के बाहर निकल आता है, जिससे उन्हें पता चलता है कि इनका बेटा इस बीमारी से पूरी तरह से इम्यून है, उसे किसी भी तरह का कोई भी पैनिक अटैक नहीं आता। कई साल बीत जाते हैं और इनका बेटा बड़ा हो चुका है और एक दिन जब वो बाहर जाता है तो देखता है कि वहाँ पर उसी के जैसे और भी बच्चे हैं जो कि एक न्यू जनरेशन है। दरअसल वायरस फैलने के बाद जितने भी बच्चा पैदा हुए थे उन्हें इस वायरस से कोई भी नुकसान नहीं होता। और इसी के साथ ये फिल्म, ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये कहानी आपको जरूर पसंद आई हो।